नमस्कार विद्यार्थियों, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, मैं आपके लिए कक्षा छः का बसंत का हिंदी का जो पुस्तक है बसंत, उसके पद और गद्य आपके लिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना करके लाऊंगी, जिसको कि आप देख सकते हैं और पाठ को अच्छी तरह से समझ सकते हैं। तो आज मैं पहला वीडियो आप लोगों के लिए बनाई हूँ, जो कि पहला जो पद्य है Vah chidiya Jo उस पर बेस्ड है। तो ये जो पद्य है इसको लिख कौन लिखे हैं, तो इसको लिखने वाले जो कवि हैं उनका नाम है श्री केदारनाथ अग्रवाल। केदारनाथ अग्रवाल जी ने इस कविता को लिखा है और इस कविता के माध्यम से वो क्या कहे हैं, इसको पहले चलिए हम लोग कविता को पढ़ने से पहले थोड़ा सा जान लें। तो पाठ के बारे में हम लोग थोड़ा पहले जान लें। कवि ने बताया है कि उसके स्वभाव में नीले पंखों वाली एक छोटी चिड़िया है, वह संतोषी है, वह संतोषी है, अन्न से बहुत प्यार करती है। वह अपनेपन के साथ कंठ खोलकर पुरा पुराने घने वन में वेरोक गाती है, मुँह बोली है, एकांत में भी उमंग से रहती है। वह उफनती नदी के विषय में जानकर भी जल की मोती सी बूंदों को चोंच में भर लाती है। उसे स्वयं पर गर्व है, वह साहसी है, उसे नदी से लगाव है। कवि ने अपने भीतर की कल्पित चिड़िया के माध्यम से मनुष्य के महत्वपूर्ण गुणों को उजागर किया है। तो बच्चों, इस कविता में जो चिड़िया है, असल में कवि उसको अपने आप के पात्र के रूप में इस कविता में दिखाए हैं कि वो जो चिड़िया का जो व्यवहार है वो कवि बोलना चाह रहे हैं कि मेरा मन भी, मेरा स्वभाव भी करीब करीब उसी तरह का है, मैं भी इसी तरह की चीज़ों को पसंद करता हूँ और मैं भी इसी तरह का हूँ। सिर्फ मैं ही नहीं, मनुष्य जितने भी हैं वो भी करीब करीब इसी स्वभाव के होते हैं। ऐसा कवि इस कविता के माध्यम से मनुष्य के स्वभाव के बारे में बताना चाह रहे हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इस कविता में कवि क्या-क्या और कैसे-कैसे बखान किए हैं, कैसे-कैसे व्याख्या किए हैं इसके हर एक पंक्ति का। तो पहला पंक क्या है, पहला है वह चिड़िया जो चोंच मारकर दूध भरे जुंडी के दाने रुचि से रस से खा लेती है, वह छोटी संतोषी चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे अन्न से बहुत प्यार है। तो यहाँ पर कुछ हार्ड वर्ड आए हैं बच्चे लोग, तो आप लोग पहले देख लें। ये जुंडी, जुंडी का मतलब होता है जौ या बाजरे का दाना, जौ या बाजरे का जो दाना होता है, बालियाँ होती हैं या दाना, उनको हम जुंडी कहते हैं, ठीक है ना। फिर यहाँ पे है रुचि, तो रुचि का मतलब होता है चाहत या पसंद, ठीक है, चाहत या पसंद उसका मतलब होता है। फिर यहाँ पर एक शब्द आया है संतोषी। संतोषी का मतलब होता है धीरज वाली, धीरज वाली। तो धीरज वाली ये चिड़िया है, तो इस, इसके लिए संतोषी शब्द का इस्तेमाल किया गया है। फिर यहाँ पे एक शब्द है, वो है अन्न। अन्न यहाँ पर अनाज के लिए कहा गया है, अन्न का मतलब अनाज कहा गया है। तो चलिए हम लोग अब इसका देखते हैं इसकी व्याख्या। तो इसमें कवि क्या बोल रहे हैं कि नीले पंख वाली चिड़िया क्या कर रही है, जो नीले पंख वाली चिड़िया हैं वो बोल रही है कि उसे दूध से युक्त यानी दूध से भरा हुआ अधपके जुंडी के जो दाने हैं, यानी कि जौ के जो दाने हैं, जुंडी के जो दाने हैं अधपके दूध से भरे हुए, वो उसे बहुत पसंद है और वो उसका रुचि से मतलब बड़े आराम से बड़े अच्छे से रस से खा लेती है, मतलब उसको बहुत स्वाद लेकर के वो खाती है। वो साधारण खाने को भी बड़े स्वाद लेके खाती है, इसलिए वह क्या है, वो संतोषी चिड़िया है। संतोष है उसको, थोड़े में ही वो बहुत संतुष्ट हो जाती है, थोड़े से दाने ही उसके लिए पर्याप्त हो जाते हैं। उस चिड़िया के पंख कैसे हैं, उस चिड़िया के पंख जो हैं वो नीले नीले हैं, वो नीले पंखों वाली चिड़िया हैं जिसे अनाज से बहुत प्यार है। मुझे अन्न से बहुत प्यार है, मतलब कवि बोलना चाह रहे हैं कि इस चिड़िया को अनाज से बहुत प्यार है। तो क्यों अनाज से वो बता रहे हैं कि इस चिड़िया को बहुत प्यार है, इसके द्वारा वो बताना चाह रहे हैं कि मनुष्य जो है, मनुष्य को पता है कि अन्न जीवन देने वाला और ताकत प्रदान वाला होता है, इसलिए मनुष्य को भी इसी तरह क्या करना चाहिए, अन्न से प्यार करना चाहिए और अन्न का आदर करना चाहिए। चिड़िया के माध्यम से वो अन्न का महत्व बता रहे हैं, अनाज का महत्व बताना चाह रहे हैं। फिर दूसरे पंग दूसरे स्टैंजा में क्या है, Vah chidiya Jo कंठ खोलकर बूढ़े वन बाबा की खातिर रस उड़ेल कर गा लेती है, वह छोटी मुँह बोली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे विजन से बहुत प्यार है। तो यहाँ पर बच्चों आ, कुछ कठिन शब्द फिर से आए हैं, जैसे कि कंठ। कंठ का मतलब होता है गला, कंठ का मतलब होता है गला। फिर यह यहाँ पे वन बाबा, वन बाबा का मतलब होता है पुराना जंगल, ठीक है ना, पुराना, काफ़ी पुराना जंगल। ओके, फिर, फिर कौन सा है हार्डवर्क, रस उरेलकर। रस उरेलकर, रस उरेल का मतलब होता है यहाँ पर सुमधुर स्वर में। यहाँ पे चूंकि चिड़िया की बात कर, चिड़िया की बात कर रहे हैं तो रस उरेल का मतलब वो बहुत ही सुमधुर सुमधुर स्वर में वो गाना गाती है। सुमधुर स्वर में वो गाना गाती है, जिसको कि यहाँ पर रस उड़ेल कर कहा गया है। मुँह बोली, यहाँ पर आप देखिए एक नया शब्द है, क्या है? वो है मुँह बोली। मुँह बोली का मतलब होता है चीर परिचित। मुँह बोली का मतलब है चीर परिचित। तो मुँह बोली का मतलब यहाँ हो गया, यहाँ पर है ना मुँह बोली, इसका मतलब हो गया चीर परिचित। चीर परिचित, चीर परिचित, ठीक है। तो फिर एक और शब्द है यहाँ पे विजन। विजन का मतलब होता है एकांत, ठीक है। इसका मतलब होता है एकांत। एकांत वन या एकांत या सुनसान वन भी आप बोल सकते हैं। एकांत वन या फिर सुनसान जंगल, ऐसा भी हम बोल सकते हैं विजन का मतलब। चलिए अब हम लोग इसका एक एक लाइन का अर्थ देखते हैं। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, व्याख्या इसका क्या कैसे किए हैं केदारनाथ जी, क्या बोलना चाह रहे हैं इसमें। नीले पंख वाली चिड़िया क्या कर रही है, ये जो नीले पंखों वाली चिड़िया है वो क्या बोल रही है कि तेज और मधुर स्वर में गाने वाली चिड़िया कौन है। तेज, कंठ खोल कर मतलब तेज, तेज स्वर में, ठीक है। तो तेज स्वर में और सुमधुर रस उड़ेल कर मतलब सुमधुर, तेज स्वर में और मधुर स्वर में गाने वाली चिड़िया कौन है, तो वो मैं ही नीले पंखों वाली चिड़िया हूँ, जो कि तेज स्वर में भी गाती है और लेकिन तेज के साथ साथ उसका बहुत मीठा स्वर होता है। तेज और मधुर स्वर में गाने वाली चिड़िया मैं ही हूँ। मैं सभी की चीर परिचित अर्थात जानी पहचानी हूँ। तो वो बोल रही है कि मैं सबकी जानी पहचानी, मैं बोली हूँ, यानी कि मैं सबकी जानी पहचानी चिड़िया हूँ, मुझे सभी लोग जानते हैं। मेरे सभी गीत जो हैं वो बूढ़े बनबाबा के लिए है। बूढ़े बनबाबा यानी कि ये जो पुराना जंगल जो है, इसी के लिए मैं जो इतने तेज़ और मधुर स्वर में गा रही हूँ, सो अपने इस पूरे बूढ़े पुराने जंगल या बनबाबा के लिए ही मैं गाती हूँ। और साथ ही साथ वो क्या बोल रही है कि मैं एकांत से बहुत प्यार करती हूँ, विजन यानी कि मैं एकांत से, एकांत जंगल में, मैं एकांत जंगल में भी बहुत खुश हूँ, मैं उसे, उससे भी बहुत प्यार करती हूँ। तो चिड़िया के माध्यम से कवि बोल रहे हैं कि मानव का भी स्वभाव ऐसा ही होना चाहिए, उसे जैसे ये चिड़िया प्रकृति से बहुत प्यार कर रही है, उसी तरह मनुष्य को भी प्रकृति से प्यार करना चाहिए और एकांत से भी नहीं डरना चाहिए, एकांत में भी उसे खुश होने का कारण ढूंढना चाहिए।
फिर ये लास्ट स्टांजा में देखिए कि क्या क्या लिखा हुआ है। तो ला, लास्ट स्टांजा में क्या है? Vah chidiya Jo चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर जल का मोती ले जाती है, वह छोटी गर्वीली चिड़िया नीले पंखों वाली मैं हूँ, मुझे नदी से बहुत प्यार है। तो इसमें फिर कुछ हम लोग देखेंगे हार्ड वर्ड। चढ़ी नदी, चढ़ी नदी का मतलब हो गया उफनती हुई, उफनती नदी, जो नदी में बहुत पानी आता है। बाढ़ के समय आप कभी-कभी देखें बहुत तेज़ बारिश के, बारिश के महीने में पानी बहुत ज़्यादा रहता है नदी में, तो वैसी नदी, उफनती हुई नदी को चढ़ी नदी कहा गया है। जल का मतलब तो आप सब जानते ही हैं, पानी होता है इसका मतलब, जल का मतलब पानी है। टटोल कर, खोज कर, तो इसमें यहाँ पे टटोल कर का मतलब क्या बोल रहा है? खोज कर, खोज कर, ठीक है। टटोल कर मतलब खोल कर, अ, खोज कर। फिर गर्वीली का मतलब बोल रहा है गर्व से भरी हुई, गर्व से भरी, ये चिड़िया गर्वीली है, गर्व से भरी हुई है। ऐसा क्या उसने किया कि उससे इतना गर्व हो रहा है, ये हम लोग अभी इन पंक्तियों में देखेंगे। तो चलिए इसका हम लोग व्याख्या देखते हैं। तो नीले पंखों वाली चिड़िया क्या कहती है कि मैं वही छोटी चिड़िया हूँ, Vah chidiya Jo चोंच मारकर, मैं वही छोटी नीला नीले पंखों वाली चिड़िया हूँ, मैं वही छोटी नीले पंखों वाली चिड़िया हूँ जो कि चोंच मारकर चढ़ी नदी का दिल टटोल कर, चोंच मारकर मतलब वो उड़ती उड़ती जाती है और चढ़ी हुई नदी, उफनती हुई जो नदी है जिसमें बहुत पानी है, दिल मतलब उसके बीचों बीच, दिल शब्द का है नदी, चढ़ी नदी का दिल मतलब चढ़ी हुई उफनती हुई नदी का जो बीच हार्ट है एकदम सेंटर में, वहाँ पे मैं जाती हूँ और वहाँ जा कर के दिल टटोल कर मतलब उस सेंटर में जा कर के अपने जान में जोखिम भर के भी, पर मुझे उस उफनते हुए नदी में जो पानी के जो बूंद ऊपर उछल रहे हैं मोती के समान, वो बहुत अच्छे लगते हैं। मैं वहाँ जाती हूँ और उन पानी के बूंदों को यानी कि जल के मोतियों को मैं अपने चोंच में भर लेती हूँ और भर करके ले आती हूँ। तो मैं इतना साहस वाली चिड़िया हूँ, मैं इतनी साहस वाली हूँ कि मुझे अपने आप पे गर्व होता है, इसलिए मैं अपने आप को गर्वीली चिड़िया बोल रही हूँ कि मैं इतना कठिन काम भी कर लेती हूँ। उफनती नदी के सेंटर में जाकर, मध्य में जाकर के पानी की जो बूंदें उड़ रही हैं उनको अपने चोंच में भर करके मोतियों की तरह ले आती हूँ। तो मैं ऐसा गर्वीली काम करती हूँ, मैं इतना गर्व से भरा हुआ काम कर लेती हूँ। तो मैं वही छोटी नीली पंखों वाली चिड़िया हूँ।
मुझे नदी से बहुत प्यार है। वो बोल रही है, क्यों मैं ऐसा काम करती हूँ? क्योंकि मुझे नदी से बहुत प्यार है। मुझे नदी से बहुत प्यार है, इसलिए मैं इतना बड़ा जोखिम भी उठा लेती हूँ। तो इस चिड़िया के माध्यम से कवि केदारनाथ अग्रवाल क्या बोलना चाह रहे हैं कि जैसे ये नदी चिड़िया विपरीत परिस्थिति में, यानी कि जब पानी नदी में लबालब भरा हुआ है, उफन रहा है, वैसे में भी ये हिम्मत करके और वहाँ पे जो उसे अच्छा लगता है उसे पाने की कोशिश करती है। मनुष्य भी अगर विपरीत परिस्थिति आ जाए तो घबराए नहीं, उसकी जो मंजिल है, जो उसकी चाह है, उसको पाने की कोशिश करे। साथ ही साथ कवि कहना चाहते हैं कि नदी जो कि सभ्यता, यहीं से सभ्यता की शुरुआत हुई है, उस नदी से हमें बहुत प्यार करना चाहिए, उस नदी का हमें बहुत ख्याल रखना चाहिए। तो इस कविता के माध्यम से क्या कर रहे हैं कवि? कवि मनुष्य के स्वभाव को वर्ण वर्णन करना चाह रहे हैं कि मनुष्य क्या चाहता है और उसे प्रकृति के साथ मिलजुल करके कैसे खुश रहना चाहिए, कैसे विपरीत परिस्थिति में भी उसको अपनी समस्याओं का हल करते हुए खुश रहना चाहिए, अकेलापन से नहीं डरना चाहिए। ये सब कुछ वो इस कविता के माध्यम से उस छोटी चिड़िया को माध्यम बना करके हम लोगों को बताने की कोशिश किए हैं। तो बच्चों, मैं इस कविता की आपको व्याख्या कर कर चुकी हूँ। अगर आगे आने वाला जो वीडियो मेरा होगा छठे क्लास के लिए, उसका आप लाभ उठाना चाहते हैं तो आप क्या करें, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जब जब मैं वीडियो अपलोड करूं तो आपको नोटिफिकेशन मिले और आप उसका पूरा पूरा फ़ायदा उठा सकें। मैं आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद बच्चों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।